हर किसी को अपनी शादी शान और शौकत के साथ करने का शौक होता है। सब अपनी अपनी शादी को लेकर सपने देखते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो सादगी से शादी करना पसंद करते हैं। ऐसा ही मामला है जो आपको थोड़ा चौंका देगा। ये मामला है आईएएस और आईपीएस ऑफिसर की शादी से जुड़ा हुआ। अब आईएएस और आईपीएस सुनकर आपको ये लगेगा कि आईएएस आईपीएस हैं तो आराम से और अच्छे से बड़ी शादी कर सकते हैं, लेकिन राजस्थान में ऐसी शादी हुई जिसमें आईएएस और आईपीएस ने सादगी को सबसे ऊपर रखते हुए मंदिर में शादी करने को प्रायोरिटी दी। राजस्थान के जयपुर में हुई इस अनोखी शादी में सभी का ध्यान गया। ये शादी एक युवा आईएएस ने अपनी आईपीएस अधिकारी के साथ की। मंदिर में दोनों की शादी हुई, दोनों की महाराष्ट्र में पोस्टिंग है और इस शादी में गिने चुने मेहमान और परिवार के लोग ही शामिल हुए। इसी के साथ ही आंचल और जितेंद्र ने एक दूसरे को सात फेरों के साथ सात जन्मों का साथ देने का वचन दिया। जहां जितेंद्र राजस्थान के झुंझुनू जिले के रहने वाले हैं, वहीं आंचल पश्चिमी उत्तर प्रदेश के शामली की रहने वाली है। जितेंद्र आईएएस हैं और आंचल आईपीएस ऑफिसर है। दोनों की पोस्टिंग महाराष्ट्र में है। इनकी शादी के पीछे उनकी कमाल की लव स्टोरी भी छुपी हुई है। जहां तक सूत्रों की माने तो इन दोनों की दोस्ती एक ट्रेनिंग के दौरान हुई और धीरे-धीरे ये दोस्ती प्यार में बदल गई और फिर इन दोनों की शादी का फैसला हुआ, वो भी सादगी के साथ। जितेंद्र को झारखंड में कैडर मिला तो आंचल को महाराष्ट्र, लेकिन जब दोनों की शादी का फैसला लिया गया तो जितेंद्र का तबादला भी महाराष्ट्र में हो गया। सनातन परंपराओं को मानते हुए पूरे रीति रिवाज के साथ ये दोनों विवाह बंधन में बंधे हैं और एक शादी में बिना किसी तड़क भड़क के, बिना दिखावे के एक दूसरे को जीवन भर साथ देने का वादा किया है। जब शादी होती है तो दूल्हे की बारात का सबको अलग ही एक्साइटमेंट होता है, लेकिन इन सब से हटकर जितेंद्र की बारात में भी गिनती के लोग दिखाई दिए। वहीं वर और वधु पक्ष दोनों की ओर से बस चुनिंदा मेहमानों को बुलाया गया था। ये भी देखा गया कि परिवारजनों से ज्यादा प्रशासनिक अधिकारी शादी में नजर आ रहे थे। वहीं इस शादी की एक और खासियत भी देखी गई जो समाज को एक संदेश भी देती है। शादी में दूल्हे की ओर से किसी भी तरह का दहेज नहीं लिया गया और सादगी से शादी कर खर्चीली शादी के नाम पर पैसा बर्बाद भी नहीं किया गया। इनकी शादी में एक और खास बात ये हुई कि जहां शादी में वैदिक मंत्रोच्चार के साथ रस्में पूरी की जाती हैं, वहीं जितेंद्र और आंचल की शादी में एक और ऐसी रस्म अदा की गई जो सबका दिल जीत लेगी। दोनों की शादी में अमर बलिदानियों को याद किया गया और भारत माता के जयकारे लगाए गए और इसी के साथ दोनों ने जन्म जन्म तक साथ रहने की कस्में खाई। आंचल और जितेंद्र की शादी बहुत ही सादगी के साथ हुई और शायद इनकी शादी एक प्रेरणा बन सकती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.